एक बहुत पुराने जानकार का फोन आया बाचित हुई दुआ सलाम हुई उसके बाद वो अपने दुखदर्द बताने लगे कि हमने 20 साल से ये कर रहे हैं तीस साल से हम ऐसा कर रहे हैं हम उनके साथ थे हमने वैसा किया हमने ऐसा किया बाचित होती रही वो जो आज का मुवमेंट है पूले साहू का मुवमेंट बुद्धगा मुवमेंट उसके बारे में अपने दुख को ब्यान करते रहे पुरा जीवन उनका निकल गया मैंने उनका दिल नहीं तोड़ा मैंने का ठीक है आप मुझे भेज दीजिए कैसे मेंबर से ली जाएगी मैं ले लूँगा दरसल ऐसी जो पत्रिकाएं हैं वो बहुत ज्यादा चब गई हैं पूरे भारत में जैसे चार लाख एक्टिव इस समय SC STOBC यानि समण समाज के जो संधन हैं वो बताया जाते हैं 39 लाख का लगबग हैं उन वैसे चार लाख एक्टिव हैं जैसे अलग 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 लोग अपने ठाते नंबर भेज रहे हैं आजकल आप फेस्बुक पर यूटूब पर देखेंगे कि हर तीसरी पोस्ट में आदमी अपना IFC कोड अपना बैंक एकाउट अपना नाम भीज़ देता है इस उमीद में कि कुछ लोग उसे पैसा दे देंगे उसका काम चल जाएगा और कुछ लोग भीज भी देते हैं कोई कहीं कोई दिक्कत आगी उसके लिए कहीं किसी की साहता करनी है उसके लिए मतलब इतनी जादा मुसीबत आ चुकी हैं कि हर तीसरा वेक्ती पैसे मांग रहा है तो देने वाले कहाँ हैं? देने वाले कौन हैं? ये सारी आफ़तें इसनी आ रही हैं क्योंकि लोग समझ नहीं रहें कि जो काम वो कर रहे हैं वो outdated है वो date से बाहर का है यानि आज का जो तौड तरीका है उसमें फिट नहीं बैठता वो पुराना हो चुका है वो काम करने का तरीका खत्म हो चुका है उस काम करने के तरीके में जितना कुछ भी समाज के लिए होना था या हो सकता था वो हो चुका है इस बात को ऐसे समझें कि जैसे कोई व्यक्ति है जो कपड़ी की दुकान चलाता है और उसका एक जमाने में चुकि सारे लोग कपड़ा ख़ईते थे और कपड़ा सिलवाते थे तो कपड़ा भी खुब बिखता था और टेलर की दुकान भी भूत थी मगर अब लोग ये देखते हैं कि अगर हम हजार रुपे का कपड़ा लेते हैं और उसकी सलाई 700 रुपे है तो 1700 रुपे का पड़ता है हमें कपड़ा बनने के बाद उसमें कई दिल लगते हैं उसमें डियानी बेच्छा नहीं मिलता क्वालिटी भी अच्छी नहीं आती और चॉइस भी बड़ी कम है तो लोग बना बनाया कपड़ा ले लेते हैं वो उनको 700 में 800 रुपे में कई वारतों बहुत कम कीमत में 200-300-400 में मिल जाता है तो बना बनाया कपड़ा लेना ज़्यादा अच्छा है अगर आपकी फिटिंग आती है तो नहीं आती है तो अलग बात है फिर आपकी नहीं प्रॉल्म है तो इसलिए कपड़े की दुकाने अब इतनी नहीं चलती है हाँ कपड़े की दुकानों पर जिन लोगों ने टेलिंग का काम भी रखाता उनका थोड़ा चलता है अब वो भी नहीं चलता तो लोगोंने ready mate कपड़े की दुकाने खोलनी उनकी बहुत चलती है उनकी सेल बहुत जाला होती है क्योंकि बच्चों के बढ़ों के छोटों के बढ़ों के सब की ready mate कपड़े हैं लेने देने में काम आते हैं तो जिन्होंने अपने आपको अपडेट कर लिया उनकी दुकाने चल रही है और जो अब भी कपड़े की और टेलिंगी दुकान लेके बैठे हुए है वो तो बस आ गया कोई गरहाग जिसका एक्टर लाज साइज है या एक्टर लेस साइज है या बहुत पतला है या बहुत मोटा है जो बजार में नहीं मिलता डेडी मेट में या बहुत कम मिलता है एक्टर एक्टर लाज तो वो बनवाते हैं उनसे थोड़ी बहुत आमदनी उनका खचा चलता है तो उन्होंने अपने आपको अपडेट नहीं किया वैसे ही जितने भी लोग ये किताब चाप रहे हैं या अखवार निकाल रहे हैं अब किताब और अखवार का जमाना नहीं है क्योंकि किताब और अखवार जो होते हैं एक समू के होते हैं दस-पांच लोगों का एक समू है उसमें एक एडिटोरिल है और वो हर महिने एक परंपरा निभा रहे हैं हमारी 20 साल से किताब चल लए है, हमारी 30 साल से किताब चल लए है पहली बाद तो आदे से ज़्यादा किताब पहुंचती नहीं है क्योंकि जो और्डिरी पोस्ट जाती है, वो पोस्ट से नहीं पहुंचती है जो पहुंच जाती है उनको कोई पढ़ता रही है वो पढ़ी रहती है वो महिने देड़ महिने पढ़ी रहती है उसके बाद वो कबाली के पास बिक जाती है या कोई ले जाता है या उससे पेज फाड़ के उसकी टेबल साफ कर लेते हैं या कुछ ना कुछ काम आती है या वो जो लोग जानकाई ले रहे हैं वो यूटूब से ले रहे हैं वो फेस्बुक से ले रहे हैं वो अपनी पोश्ट लिख रहे हैं और या किताब में खहिद रहे हैं किताब में खहिदने का चलन अभी है तो किताब में आपको लिखनी चाहिए अगर आप कोई समूई या कुछ बहुत ज्यादा हो गई हैं तो या तो किताब में कुछ इस्पेसल नया कोई खो जाई हो अधिकतर किताबे कैसी हैं बावा साथ ने भगवान बुद्धरों का धम लिखा तो लोग उसी पर किताब लिख देते हैं सरल सर्दों में करके वैसे करके क्वालिटी बड़ी बेगार सी या जो बावा साथ ने जितने वोलिम लिखे हैं लोग उसमें से एक एक चैप्टर लेकर किताब बना देते हैं किताबों में आंदा नहीं बहुत जवजस्त है जो किताब 25 रुपे की बिखती है कहां तक आप बार्गेनिंग करोगे तो उसमें 155 रुपे का फाइदा है अगर आपने 1000 किताबे चप वाई और दो से बिख गई तो कीमत निकलाती है इसलिए किताबे ज़्यादा बिखती है किताबे लोग खरते भी ज़्यादा है तो आज के समय अपडेट होना है क्योंकि अब सेटलाइट टीवी का जमाना है इंटरनेट टीवी का जमाना है अब सारी जानकारी इंटरनेट पर आ रही है और इंटरनेट अधिकतर जो जानका लोग है उनके पास है तो जिनके पास इंटरनेट नहीं है जो मोबाइल पर नहीं देख सकते जो कंपूटर पर नहीं देख सकते उन तक कैसे पहुंचे उन तक पहुंचने के लिए जो तरीका है व उतने सब्दों बताएंगे तो उसको जल्दी समझ में आ जाएगा जो अनपड़ है जो पड़ा लिखा नहीं है या जिसे पड़ने में दिक्कत आ रही है या जो नहीं जानता है उसके लिए हैं तो आज के समय के जो एक्यूपेंट्स हैं आज के समय के जो तौर तरीके हैं य हमको tradition में नहीं आना चाहिए. हमको नई सोच के साथ आना चाहिए. हमको अपनी सोच डबलोक पूनी चाहिए. और खुद परमपरा निभा रहे हैं उसको देखनी रहे हैं. बस निभानी है क्योंकि हम निभाते जा रहे हैं. और पैसा और टाइम उसमें बरबाद हो रहा है कोई उसका फाइदा नहीं है एक तो इतनी सारी जो पत्रिका हैं और जो पेपर हैं लाकों की संख्या में वो अलग लग हैं एक पत्रिका या एक अखवार निकालने में अगर मिनीमम पंद्रे हजार रुपे खचोते हैं प्लस उसको छबवाना पढ़ना लिखना और ऐसी ऐसी सब लोग निकालने हैं तो उसका बेनिफिट इतना नहीं है अगर सारे मिलके एक या दो या तीन डेली का अखवार निकालें या इंटरनेट पर अखवार दें या जो अच्छे अची बाते हैं जो नहीं नहीं बाते हैं उन इसका एक समू बनाएं और जितना पैसा वो लगलग खर्श करते हैं अगर सारा पैसा एकटा करके खर्श करेंगे तो उनकी ऑथेंशिटी ज्यादा होगी क्योंकि फिर आप यह कह सकते हैं कि बई देखो पूरे भारत में समण समाज की एक किताब निकलती है तो हराद में उ उसको लेगा यह मैसेज निकलता है हराद में उसको सुनेगा तो उससे क्या होगा कि यूटूब भी आपको बहुत पशा देगा फेस्बुक भी आपको बहुत पशा देगा और जो किताब आपकी बिकेगी अगर वो कम से कम मारजन पे बिकी और वो लाखों की संक्या में ब पड़ेगी, एक आपको अपनी सोच बड़ी करनी पड़ेगी, एक आपको मेहनत करनी पड़ेगी कि जो पत्रिकाया चल नहीं है, उन सब को एखटा किया जाए, तो आज के समय कमबाइन संपाधन करना मुस्क्रे काम नहीं है, क्योंकि इसके पोर्टल है, इसकी वेबसाइट ह आप कोई भी आर्टिकल डालिए, एक सेंटर में वो दूसरे पर चला जाएगा, दूसरा तीसरे में देखेगा, जिसको एडिट करना हूँ एडिट कर लेगा, आप कहीं से भी छबा लीजिए, मुंबई से छबाईए, जिली से छबाईए, कलकता छबाईए, सारा कुछ एमेल से चला जाता है, सारा कुछ डाटा चला जाता है, वो छापके देगा, आपका पैसा भी चला जाएगा, और आपकी कूरियर से किताबे अपने आप ऑटमेटिक आपी जाएगे, यानि सब कुछ आपकी डेट में आप एक कमरे में बैठ के कर सकते हैं, आप एक साथ सो लोगो क्या एडिटरियल ले सकते हैं, एक साथ सो लोगों का आर्टिकल चाप सकते हैं, बिना अपने कमरे से जाए हुए कम से कम पैसे में, इसको मैनेज करने के लिए, इसको समझने के लिए, एक वाद थोड़ी हमत हनी पड़ेगी, मैंने उन बुजर्ग को तो नहीं कहा, क्योंक इसको मास्क कमिनिकेस हैं वाले, जो पत्यकारता वाले, जो जनलिद्वाले, जो बच्चे हैं, जो लोग हैं, उनको एक सेंट्रलाइज सिस्टम जितनी जल्दी हो सके, उतना बना लेना चाहिए, इससे पहले है कि देर हो जाए, धन्सरेल गच्छाम, तो धन्सरेल गच्छ संगं सरेल गच्छाम, तो धन्सरेल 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 ग दूतियंपी गुत्तंग सर्मं गच्छामी, दूतियंपी दम्मंग सर्मं गच्छामी, दूतियंपी दम्मंग सर्मं गच्छामी, दूतियंपी सर्मंग सर्मं गच्छामी, दोखियं पी संगं सर्णं कच्छामी ततियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी दोखियं पी संगं सर्णं कच्छामी ततियं पी संगं सर्णं कच्छामी